नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश खबरों की। धर्मस्थलों में तय मानकों की अवहेलना करते हुए बजाए जाने वाले अवैध लाउड स्पीकरों को सरकार की ओर से हटाने के आदेश के बाद प्रदेश भर में इसको लेकर पुलिस प्रशासन की टीम ने कार्रवाई की। इस दौरान कई धार्मिक स्थलों से लाउड स्पीकर हटाए गए। CM Yogi Adityanath ने कुछ दिन पहले ही धार्मिक स्थलों पर लाउड स्पीकर की आवाज को तय मानकों के तहत ही बजाने के निर्देश दिए थे। इसके साथ ही कहा गया था कि लाउड स्पीकर की आवाज धार्मिक परिसर के अंदर तक ही रहनी चाहिए ताकि इससे किसी और को कोई परेशानी ना हो। वहीं मुख्यमंत्री के इस आदेश का असर भी देखने को मिला है। कई जगहों पर, वो चाहे मंदिर हो या मस्जिद, लाउड स्पीकर हो या तो इसको या तो हटा दिया गया है या कम कर दिया गया है या उसकी आवाज धीमी कर दी गई है। तस्वीरों में देख सकते हैं आप, औरैया, कन्नौज, बलरामपुर, यहां से लाउड स्पीकरों को हटा दिया गया है और हटाते हुए भी तस्वीर बलरामपुर की सामने आई है। देख सकते हैं आप, कन्नौज से भी लाउड स्पीकर को हटाने की तस्वीरें सामने आई हैं। धार्मिक गुरुओं के साथ बैठक की गई है और सीएम द्वारा दिए गए आदेशों का पालन किया जा रहा है।
जो आदेश होगा उसका पालन करेंगे हम लोग भाई, तो सबके लिए है, वो हमारे लिए है।
तो अभी तक आदेश नहीं मिला।
नहीं मिला।
सभी धार्मिक स्थलों पे एक तो लाउड स्पीकर उतारने का और दूसरा जो है आवाज़ कम रखने का, क्योंकि धार्मिक सौहार्द और इस देश देश के अंदर जो हमारा प्रदेश है उत्तर प्रदेश, इसकी सुरक्षा महत्वपूर्ण है। और क्योंकि सरकार का निर्देश है और सरकार के निर्देशों का पालन करते हुए आज हम लोगों ने भी शक्तिपीठ देवीपाटन मंदिर से जो है चार स्पीकरों में से तीन स्पीकर उतार दिए गए हैं और सरकार का।
जनपद कन्नौज में जो मानक से अधिक और मानक से तीव्र आवाज़ में जो लाउड स्पीकर लगाए गए थे, उन सबको हटाने की कार्रवाई जारी है। इस क्रम में हमने लगभग पचास लाउड स्पीकर जो अवैध रूप से ज़्यादा लगा दिए गए थे उनको उतरवाया गया एवं लगभग चार सौ लाउड स्पीकर जो तीव्रता का मानक का उल्लंघन कर उसे तेज बज रहे थे उनकी आवाज़ कम करवाई गई है।
शासन द्वारा गाइडलाइन निर्गत हैं और सुप्रीम कोर्ट द्वारा माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा एक उसमें डेसिबल लेवल सभी के निर्धारित किए गए हैं और सभी के डेसिबल लेवल चेक किए जा रहे हैं। और जैसा कि शासन द्वारा भी अवगत कराया गया है कि जो लाउड स्पीकर किसी मंदिर या मस्जिद या किसी अन्य धार्मिक स्थल पर लगे हैं, उनकी आवाज़, उनकी ध्वनि इतनी होनी चाहिए कि उस परिसर के अंदर बनी रहे, जिससे आदमी स्वतंत्र रूप से अपने धर्म के हिसाब से अपनी प्रार्थना कर सकता है, लेकिन साथ ही साथ अगल-बगल जो रह रहे लोग हैं उनको दिक्कत ना हो। इसलिए जो अलग-अलग लाउड स्पीकर्स जो मंदिर और मस्जिद दोनों जगह लगे हैं, सभी वहाँ के जो प्रबंधक हैं उनसे बातचीत करके जो मिनिमम लेवल ऑफ डेसिबल निर्धारित है उसी अनुसार उस पर कार्रवाई की जा रही है।
गाजीपुर में माफिया सरगना मुख्तार अंसारी के खिलाफ लगातार कानून का शिकंजा कसता जा रहा है। पुलिस प्रशासन ने बड़ा एक्शन लेते हुए मुख्तार अंसारी की ओर बेनामी संपत्ति कुर्क कर दी है। सदर कोतवाली के बबेड़ी इलाके में मुख्तार की पांच करोड़ रुपए की जमीन कुर्क कर दी गई है। ये जमीन मुख्तार के सालों शर्जील रजा और अनवर शहजाद के नाम है। पुलिस प्रशासन ने गैंगस्टर एक्ट के तहत कुर्की की कार्रवाई की है।
देखिए, श्रीमान जिला अधिकारी गाजीपुर महोदय के आदेश के क्रम में गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह के अंतर्गत आज I S one nine one gang के लीडर मुख्तार अंसारी ये बेनामी भू संपत्ति को कुर्क किया जा रहा है। ये भू संपत्ति मुख्तार अंसारी के साले अनवर शहजाद और शर्जील रजा के नाम पर दर्ज थी।
कितने के आकी गई सर ये?
जो ये भू संपत्ति है ये गाटा संख्या चार सौ छियालीस पड़ता है। इसका क्षेत्रफल लगभग zero point three one three four hectare है एवं वर्तमान में इसका बाजारू मूल्य लगभग पाँच करोड़ दस लाख रुपया है।
खबर बलरामपुर के थाना कोतवाली देहात की है, जहां श्रीनगर चौकी प्रभारी श्रवण कुमार वर्मा और पुलिस टीम ने शिव मंदिर और राम जानकी मंदिर में पहुंचकर मंदिर संचालकों से लाउड स्पीकर हटाने की अपील की। आपको बता दें कि शासन और उच्च न्यायालय के आदेश पर ध्वनि प्रदूषण को रोकने के लिए प्रदेश भर में इस समय धार्मिक स्थलों से लाउड स्पीकर उतारे जा रहे हैं। वहीं बलरामपुर के पुलिस अधीक्षक राजेश कुमार सक्सेना का कहना है कि जिस तरह कोर्ट और शासन ने निर्देश दिया है कि उसका पूरी तरह से पालन कराया जाएगा।
आज शक्तिपीठ देवपाटन मंदिर में लाउड स्पीकर उतारा गया है, क्योंकि पहले से ही सरकार का एक आदेश जारी हुआ है सभी धार्मिक स्थलों पे एक तो लाउड स्पीकर उतारने का और दूसरा जो है आवाज़ कम रखने का, क्योंकि धार्मिक सौहार्द और इस देश देश के अंदर जो हमारा प्रदेश है उत्तर प्रदेश, इसकी सुरक्षा महत्वपूर्ण है। और क्योंकि सरकार का निर्देश है और सरकार के निर्देशों का पालन करते हुए आज हम लोगों ने भी शक्तिपीठ देवपाटन मंदिर से जो है चार स्पीकरों में से तीन स्पीकर उतार दिए गए हैं। और।
खबर बिजनौर से है, जहां बीते छब्बीस अप्रैल को थाना शेरकोट में तीन युवकों ने एक युवक को जान से मारने की नीयत से हमला करके सड़क पर धक्का देकर मौके से फरार हो गए, जिसकी शिकायत पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने प्रेमी समेत दो शूटर्स को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस की पूछताछ में आरोपी मुस्तकिम ने बताया कि लगभग तीन साल पहले वो मदरसे में मौलवी था। इस दौरान उसकी मुलाकात साबिर की पत्नी से हुई, जिसकी जानकारी साबिर को हो गई और साबिर को रास्ते से हटाने के लिए आरोपी मुस्तकीम ने दो लाख की फिरौती देकर उसे मौत के घाट उतारने का प्लान बनाया था। फिलहाल साबिर पर हुए जानलेवा हमले में वो बाल बाल बच गया, जिसका इलाज किया जा रहा है।
चौबीस तारीख को जब मुंबई से आ रहे थे अपने दो साथियों के साथ, नगीना में होटल में खाना खिलाया, देर किया, फिर हरौरी रोड पर ले जा करके चाकू से हमला करवाया। उसी दौरान एक गाड़ी आ गई, मृत अवस्था में जान करके उनको छोड़ करके भाग गए। पुलिस ने इन्वेस्टिगेट करके दोनों बदमाशों को, मुस्तकीम को हिरासत में लिया। चाकू के साथ में दो लाख रुपए में राशि तय हुई थी, पचास हजार रुपये एडवांस में दिया था, इक्कीस हजार रुपये पुलिस ने बरामद कर लिया। मुस्तकीम ने बदमाशों को मोटरसाइकिल और चाकू वगैरह प्रोवाइड किया था।
गाजीपुर में बिजली विभाग के director O P Dikshit action mode में दिखाई दे रहे हैं। शहर में बिजली विभाग के डायरेक्टर ओपी दीक्षित ने टीम के साथ मॉनिटरिंग रेड की। अधिकारियों की रेड से इलाके में लोगों में हड़कंप मच गया। कार्रवाई के दौरान बिजली चोरी मामले में उन्नीस लोग और मीटर से अलग केबल खींचकर बिजली चलाने वाले इकतीस उपभोक्ता पर एफ I R दर्ज की गई है और बिजली का बकाया बिल जमा न करने वाले उपभोक्ता के कनेक्शन काट दिए गए हैं। इसी के साथ ही बिजली चोरी करने के मामले में चौहत्तर लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज की गई है।
इसमें जिनकी बाईपास और कटिया है उनके अगेंस्ट में एफ I R आज हो जाएंगी। इकतीस और उन्नीस, ये करीब पचास लोगों की एफ I R हो जाएगी आज। चौबीस जो वन थर्टी एट बी के हैं, चौबीस लोग, इनको असेसमेंट किया जाएगा, इनके अगेंस्ट में भी कार्रवाई की जाएगी। और एक मोहल्ले में क्यों खुद गया हूँ चारों मोहल्ले में, तो मैंने देखा है कि लोगों की ये टेंडेंसी है कि अच्छे मकान है, पक्के मकान है, बड़े तीन तीन मंजिला मकान है और कटिया डाल रखी है। ये समस्या आ, सोशल समस्या है, पैसे की कमी उनके पास है नहीं।
गाजियाबाद के डासना के I am S college में बड़ा हादसा हो गया। I am S college की लिफ्ट टूट गई। हादसे की वजह से आठ बच्चे घायल हो गए। इनमें से तीन बच्चों की हालत गंभीर बनी हुई है। गंगा जमुनी तहजीब की विरासत रखने वाले राम नगरी अयोध्या को अराजक तत्वों ने नापाक करने की कोशिश की है। पूरा मामला शहर के कोतवाली नगर क्षेत्र का है, जहां दो मस्जिदों और सड़क पर अपशब्द लिखे कागज फेंके गए, जिसमें एक पवित्र ग्रंथ के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की गई थी, जिसकी सूचना पर पहुंची पुलिस ने धर्म गुरुओं को आश्वासन देते हुए कहा कि जिन लोगों ने इस तरह की हरकत की है उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी।
शहर क्षेत्र के दो मस्जिदों के पास आपत्तिजनक वस्तु और पोस्टर यहाँ पे किसी असामाजिक तत्व के ग्रुप ने यहाँ पे रखा और एक जगह सड़क पे रखा। तत्काल जैसे ही पुलिस को सूचना मिली, पुलिस टीमें सक्रिय हो गई। सभी यहाँ के सम्मानित धर्मगुरुओं से हम लोग संपर्क में हैं। सभी लोग बिल्कुल आश्वस्त हैं इस बात को लेके कि ये जिसका भी काम है उसका मुख्य उद्देश्य खुराफात करना है, अराजकता फैलाना है, इसीलिए सभी लोग पुलिस प्रशासन के साथ हैं। हम सब कोऑर्डिनेटेड एफर्ट के साथ काम करेंगे।
कुछ शरारती तत्वों के द्वारा ये आपत्तिजनक सामग्री फेंकी गई है और उसे जब्त कर लिया गया है और मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है और पुलिस इस पर विवेचना कर रही है और सभी मजिस्ट्रेट और पुलिस अधिकारी सब हम लोग धर्मगुरुओं के साथ संवाद बनाए हुए हैं और शांति व्यवस्था बनी हुई है और सब लोगों ने विश्वास व्यक्त किया है कि हम लोग बेहतर तरीके से काम करके और तत्काल मुजरिम को हम लोग पकड़ेंगे।
दो धार्मिक स्थलों पर और एक जगह सड़क पर आपत्तिजनक वस्तु और लेखन सामग्री फेंकी गई थी। तत्काल पुलिस टीम को इसकी जानकारी हुई। उन चीज़ों को कब्जे में लेके अभी विधिक कार्रवाई चल रही है, तहरीर प्राप्त हो रही है, अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है। ये किसी शरारती तत्वों का काम है जो कि।
बल्लभगढ़ के ऊंचा गांव में नशीले और आपत्तिजनक पदार्थ बेचने वालों पर छापा मारा गया है। इस छापेमारी की बीड़ी, सिगरेट, गुटखे के अलावा काफी मात्रा में आपत्तिजनक सामान मिला है। खाद्य सुरक्षा अधिकारी, आयुष विभाग के अधिकारी और जी एस टी अधिकारियों ने छापेमारी की कार्रवाई की है। हर साल की तरह इस बार भी रमजान के मौके पर संभल में Abbasi welfare health and educational society की तरफ से गरीब परिवारों को देने के लिए रमजान राशन किट तैयार की गई है। इसे ईद पर गरीब महिलाओं और बच्चों को बांटा जाएगा। इस किट में आटा, चावल, दाल, चीनी, नमक, मसाले, तेल, घी, सेवैयां, खजूर के अलावा कपड़े भी रखे गए हैं। सोसाइटी के यूथ विंग अध्यक्ष सिब्ते अली ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा कि सोसाइटी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजीम अब्बासी की तरफ से ये मुहिम आठ साल पहले शुरू की गई थी, जिसे इस बार भी पूरी तरह से पूरा किया जा रहा है।
आज हमारी सोसाइटी की तरफ से जो काम पिछले आठ सालों से चलता आ रहा है उसको कंटिन्यू करा है हमने और ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करी है कि जो रमज़ान किट है उसमें मटेरियल बढ़ा करके और उनको अधिक से अधिक प्रयास करा गया है कि वो उन लोगों को दी जाए जो कि बिलो the poverty, गरीबी रेखा से नीचे जीवन व्यतीत करते हैं और वो भी हमारे साथ ही, यानी कि जो नॉर्मल लोग ईद की खुशियाँ मनाते हैं, नए कपड़े बनाते हैं और अच्छे अच्छे पकवान बनते हैं, शीर वगैरह, तो वो सब चीज़ें मुहैया कराने की कोशिश करी गई हैं जो कि एक नॉर्मल फैमिली में होता है। जो लोग असहाय हैं और जो लोग सक्षम नहीं हैं तो हम पूरा ख्याल रखते हैं, ग्राउंड ले ग्राउंड लेवल ज़ीरो से इनको खोज करके निकालते हैं और जो भी इस चीज़ का हकदार होता है सोसाइटी के रेफरेंस से हम पूरी पूरी कोशिश करते हैं कि उनको ये चीज़ें मुहैया कराई जाए और साथ में एक मैसेज देते हैं कि यार सब लोग जो हैं सभी बराबर हैं और सभी को एक खुश माहौल और एक खुश मिजाज त्यौहार मनाने का पूरा हक है। तो सोसाइटी का सिर्फ यही उद्देश्य रहता है कि सब लोग साथ रहें और सही तरीके से ईद मनाएं और जो खुशियां हैं आपस में एक दूसरे को बांटें और जो ईद का जो मैसेज है।
गिरफ्तारी और धरपकड़ अभियान चलाया जा रहा है। इसी अभियान के जरिए पुलिस अधीक्षक चक्रेश मिश्रा के निर्देश में ए एस पी आलोक जायसवाल और अन्य अधिकारियों की टीम ने तेरह वांछित अपराधियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।